Blue World Technology Customer Care Support आओ एक वीडियो रिगार्डिंग आपकी डेमो के लिए एहे हमारी सॉफ्ट्वेर Blue World Form Entry यूसर नेम ब्लू पास्वर्ड आप प्रोजेक्ट लेने के बाद आपको देऊंगा एह आपकी सैंपल फाइल डेमो पॉपस के लिए इस पर 13 records रखेगा अभी मैं यह टाइप कर जाती है देखो रन नमबर 1 रन नमबर सीरियल नमबर की तरक आता है आप 1000 records नहीं तो 500 records लेने पर 1 से 500 तक टाइप करना चाहता है और batch ID आप प्रोजेक्ट लेने के बाद आपको batch ID देऊंगा अभी batch ID पर डेमो टाइप करो और document नमबर भी आप प्रोजेक्ट लेने के बाद आपको देऊंगा इसलिए बोथ batch ID और document नमबर डेमो टाइप करो और page name पर यहां देखो form filling sample file है यहां sample है इसलिए मैं sample टाइप की ती और आप प्रोजेक्ट लेने के बाद आपको इस पर यहां क्या दिखाऊं ओ ही टाइप करो उस small पर रखने पर small caps पर रखने पर caps और record number record number को आपकी एक page पर कितना records है ओ calculation record number है ए page पर अभी 13 records है इसलिए एक से 13 तक टाइप करना है दूसरी page एगीन जाने पर एगीन वान से शूरू करना पड़ेगा आवर यहां company name अभी sample file देखते में टाइप कर जाती है एक ही slash आगे यहां slash होने के पहला क्या है ओ ही आप टाइप करना पड़ेगा एक column पर पहला company name है company name पर यह टाइप करना है वहां क्या है ओ ही टाइप करो limited के बाद एक dot है वो भी में टाइप कही थी और slash के बाद company address है और एक slash slash है इसलिए एक तरड कॉलम पर टाइप करना है date को वो system date पर generate होता है इसलिए वो कुछ भी नए करना है epicity है और country और ए पोस्टल कोड ए टेलफोन नंबर अभी ए फैक्स नंबर है यहां देखो फैक्स नंबर के बाद ए ए हाइफन पर ए स्लाश के बाद कोई भी नए है इसलिए mobile नंबर नए है mobile नमकर हमको एक sample file पर कुछ भी नए है वो कॉलम एमटी है इसलिए मैं एन स्लाश है टाइप करती एन स्लाश एका मतलब नट अप्लिकबल नए तो नट अवालब वो कॉंटक्ट पर्सें आवर ए पोशिशन आवर यही दिपार्टमेंट अभी यह शोरूं यह प्रोडक्ट वन वो क्यारत आवर उसका मोडल नंबर वो ZFL0001 है वो टाइप की पी और गॉर्लिक प्रोडक्ट वो उसका मोडल ZEM4001 और प्रोडक्ट 3 जिंजर उसका मोडल ZCN7001 वो पुरा ही मैं कतम कीती एक ही है single record यह पुरा ही मैं कतम कीती और यही save करना जाती है यहां देखो अभी save है मैं save कीती वो देखा है file saved successfully ओक और new देने पर वो पुरा ही जायएगा मैं second record type करना जाती है अभी यही second record है यह ही records को limit है 3 lines नहीं तो 4 lines पर रखेगा run number B अभी 2 है और batch ID demo, document numbers demo, page number भी sample है, यह second record है इस page पर मेरी second record है इसले मैं second record टाइप कीती और अभी company name लुլ beginner क Müullषima कि मैं रखेजर कि अभी टुराइब कि आह आएप चुब टूंगे रहींन के भी फ双 ड़क को सबड़ साथ सबस्पतर को से एं अ कर दूさい पान्यम फीजा को बड़ डलाई गौस्पश एंडे स具हね मोईस्पशब सबस्वा को दो सबस्टतर कॉल ब़liamo नहीं को समय आफ और आप अविण दॉक्टि स्पेंट कुंट्री शेंट अविए इस्पिंट्ट शेंट अरी दॉक्रींडन छर्फ तॉस्ट चर्शिंट्ट चर्ट नविए टेलफोन 86-532-6860189 वहाँ हाइफन होने पर आप हाइफन भी टालना है वहाँ क्या हो तो ओ ही टाइप करो आउट एक मुबाइल नंबर एक मुदमгор 696-699 329 प्रयान फिर्ण एकम्सेशन अंऑ यहीं में मिस्टर एकникиड्ट मुबाद एकिड्रेवर फ्रस्टोर सीखकर मुबद एक है our department, administrative, showroom, spanel, product 1, ginger, usk model, zfl-0002 product 2, peanut kernels, usk model number, zem-4002, our product 3, ginger puree, model, zcn-7002 ये second record भी अभी कतम हो जाएती, अभी save करना पड़ेगी, save, file saved is successfully, new, अभी वो file पर कोई गलत होने पर वो देखना चाहती तो, उसका run number टाइप करना पड़ेगा, run number 1, वो edit कर सकता है, वहां कोई गलत होने पर वो जाई भी कर सकता है एक कॉलम पर आप words टाइप करने का पहला नहीं तो, टाइप करने के पीछे कोई space देने पर, वो space error हो जाएगा, ओके, इसलिए tab यूज़ करो, space मत दो edit option यूज़ करने पर, वहां save का option disabled हो जाएगा, इसलिए आप update करना पड़ेगा, update, file updated successfully, new, इस तरखी file टाइप करना पड़ेगा, इस पर कोई गलती होने पर, शमा करो, और आप project चाहते तो, call करते आप project माँगो, और यहां इसका database, इसका पूरी वेवरेंड आप project लेने के पड़ेगा, अपकोदी को, thank you